हेलो दोस्तों गैसे आप लोग आयोप सम्मस्तूंगे आज की सुने बताने वाला हों कि सारे इंडिया का भुक्तान कब तक मिल पाएगा जहां पर आप समझ सकते हैं कि मिलने की उमीद थी तीस अप्राइल को भाई नहीं मिल पाया है उसके बाद कि जहां पर मैंने आपको बत उनको पैसा मतलब सभी जितने विसके सेरधार है कि उनको पैसा मिल पाएगा निवेशन को मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा तो विडियो में तक मंदरेना या बढ़ी आज ज़रू कर देना है तो दोस्तों आपको पते हैं कि 12 साल कंप्लेट हो चुके है सारे इंडिया सभी का पैसा फंस चुका है पूर तरीकी से पैमिट मिलने वाला बहुत जादा मुस्किल है क्योंकि बाई इनके पास इतनी संपत्ति है कि संपत्ति बेचने के बाद ही सभी जितने भी इसके निवेश सके हैं तो उनको सभी को पैसा मिल जाएगा लेकिन जहां पर अभी नहीं कि बाई दो दो महीने कर देड बढाते रहते हैं उसके बाद कि यहां पर कुछी दिनों में ऐसी बाई सुपरिंगोड पे भी फैसले काफी होते रहते हैं और जहां पर यह बाग जाएगा किसी को पैमिंट नहीं देगा तो मैं यहीं बताने वालूं कि अभी तक कोई पैमि देती है मुझे रखता नहीं है कि बाई जल्दी से पैमिंट दे दे वह पैमिंट दे भी दे मुश्किल भी पैमिंट देगा यह चांस पूरे तरीके से कंपनी के बने हुए हैं क्योंकि यह आशुपरात्री जीता है पता नहीं भाई वो क्या करते रहते हैं सभी निवेश् कि शिखर भी पुचा सकते हैं फिर भी नहीं दे पा रहे हैं तो झीह के आने वाले समय में क्या कर सकते हैं ऑदे क्या कंपड़े में चाहिए को लई कि शरुऑ कर दिना यह साथ कुछ में पहले बारे हैं इस मेरे चैनल क्या पर तो पांतें ऊंस्यित भाई